हेलो एवरीवन गूड इवनिंग वेल्कम टू माई चैनल कैसे हैं आप टोग आप लोगों को मेरी तरफ से जनमाश्टमी की हार्दी शुब कामना है हैपी जनमाश्टमी बच्चे जो है ना वो पूजा की तयारी कर रहे हैं और वो देखिए मंदिर अभी बिल्कूल तयार है रेडी है उनका तो पूजा बच्चे ही करेंगे पूजा मैं नहीं करूंगी फ्रेंड्स क्योंकि मेरी ना अभी पिछले एक हप्ते से तब्यत पहुंच जादा खराब है तो मैं तो पूजा करने की बिल्कुल भी हालत में नहीं हूँ नहीं कर सकती पूजा मैं तो लेकिन काना जी की पूजा तो हो नहीं है जब उनकी स्थापना घर में है तो बच्चों से करवा रही हूँ बच्चे अपनी तयारी कर रहे हैं एक तरफ से मेरा फेस देखके आप लोग को लग रहा हूँ कि हां मेरी तब्यद नहीं ठीक है तो काफी टाइम से मेरी तब्यद खराब चल रही है आज हो गया कम से कम हपते दस दिन हो गया है तो बस इसी वज़े से और पता नहीं दो साल से ऐसा क्या हो रहा है कि जब भी जनमाश्ट म करीब आती है तो मुझे कुछ ना कुछ दिक्कत आ जाती है जिसकर पूजा करने में बहुत ज़्यादा मतलब असमर्थ हो जाती हूं नहीं कर पाती हूं पूजा चाहा कर घी लास्ट यह वी ऐसा ही वहा था मुझे बहुत जादा फीबर आ गया था लेकिन अश्ट यह ड़ पूजा नहीं पाऊगी तो दुख भी है मुझे इस चीज का बहुत ज्यादा तो कोई नहीं चलो बच्चे कर रहे हैं खुशी इस चीज की है क्यूंकि पूजा हो जा रही है आज तो तयारिया हो गई है बस अब के जन्म का वेट कर रहे हैं बच्चे मैं तो कहा था आप लो तो पूजा आपने हिसाब से पहले कर लो अब देखते हैं बच्चे जितना वेट कर पाएंगे अगर टाइम तक कर पाए ठीक है नहीं तो पूजा कर लेंगे वो चले जैसा भी बचे करेंगे न मैं आप लोक के रेष्योट करके आप लो प्रजृशे करा लेते हैं के साफ तैयार आप लूगों से बात में कुछ देरक six तो फ्रेंडस यह देखिए पर बच्चेों जो है जो हम जो जूहार जो जूहने जूहला है उसे त्यार कर रहे हैं तो यह जूहला मैंने में इंदम नहीं ख़रिदा फ्रेंडस यह मैं ने और बैट के काफे दियर से यह लोग यही किर रहे थें रात में, सारा काम फिनिश करने के बाद यह लोग इसमें जुड़ गाए थे, कर ने के लिए, तो देखेसे इस तरीकh से इन लोगों ने सजाया है, और अभी यह देखे, यहाँ पर हो गई है, पूझा स्टार्ट, तो अगर आप लोगों को पुछ भी मिस्टेक अगर दिखाई दे लिए सुछ इगनॉर करिये गा तो कि बच्चों अपने हिसाब से कि है पूजा जितनी भी तयारियां कि ए इन ही लोगों ने की है मैंने कुछ भी नहीं किया था क्यों कि मुझे करना ही नहीं था मेरी तभी नहीं जहाता है जल से पानी से लगबग जैसा इनों को समझ आया बच्चो को ऐसा किया इनोंने तो है तो यह देखिए नहें को अश्छे से इनको नहिंने जाता है वह जाता है उन्हें और आपिक नहिलाने के बाद तो फ्रेंड्स मेरे पास दो काना हुआ है तो अभी एक चोटे कान हजी एक दो एक बड़े वाली है तो अभी इनको नहलाने के बाद ये देखिए बड़िया नयो नयो ड्रेस पहना दी जाएगी इनको फिर इनका श्रिंगार कर दिया जाएगा तो काफी अच्छा किया था बच्चों ने अपने हिसाफ से जैसे लोग कैसा लगा आप लोगों को तो चलिए देखते हैं आप बच्चों की पूजा और आप लोग भी देखियो और इंच्वाइ करें झाल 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 और यह देखिए अभी फिलार इन्होंने जूले को कैसे फूलों से सजाया है नीचे इसके जूले के अंदर भी धेर सारी इन्होंने फूल रख दिये हैं और उन्हीं फूलों के उपन काना जी को बठाया गया है फ्रेंड्स तो यह बच्चों का अपना अलग सा तरीका था यह अनकी अपनी प्लानिंग थी कैसे इनको बठाना है तो फूलों के बठाया है इनको तो काफी अपने हिसाब से इन लोगों ने काफी अच्छा किया था और काफी इन्जॉय भी किया यह दोनों भायों ने मिलकर और अभी यह देखिए भोग लगाने के किस्किप जो है वो किस्किप हो गई क्लिप और अभी हो रही है आर्थी तो भोग में भी फ्रेंट्स श्रिप मैंने लड्डू का ही भोग लगवाया था क्योंकि भोग कुछ बना नहीं सकती थी मैं तो बाहर से मंगवा लिया था लड्डू अगेरा उसी का भोग लगा दिया था तो अभी हो रही है आर्थी तो आजएए आप लोग भी काना जी के आर्थी में सामिल हो जाएए नेकपल को जबकी लग गई थी सो गई थी तो लेकिन बच्चो ने बुरी बूजा कर लिये प्रैंट सभी और वो देखिये वो भी विचारा सो के एकवाल सो गया था फेर उटाओ लेकिन चलिये फाइनली हो गया वे काना जी का जन्नाम पूजा हो गई है भोग लग गया है उनका तो चलिये काना जी का अशिरबाद सब के लिए आप सब को भी लगे तो फ्रैंट बताएगा ब्लॉग कैसा लगा आप लोगों को अगर ब्लॉग अच्छा लगा होना तो इन छोटे छोटे बच्चों के लिए एक लाइक चुरू कर दीजेगा फ्रैंट जो मेरे चैनल पर न्यूं है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकल को फ्रैस करना बिल्कुल भी न भूले जिससे कि आने वाली वीडियो को नौटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए तो तो चैनले फ्रैंट मिलते मिलते हैं अगले लोग में बाई बाई